हेलो गाइज, वेलकम टू माई चेनल इनकानूनी कीडा और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे बहुत ही बढ़ी अप्डेट आप सभी के लिए आया हुआ है जो भी केंडिट्स ने का एक्जाम दिया था उन सभी का यहां पर रिजल्ट निकल कर आ चुका है तो नोटिफिकेशन क्या है उसको हम डिटेल समें इस वीडियो में जानेंगे तो वीडियो को लास तक देखते रहेगी तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहां पर आप स्क्रिंड के उपर द कर लेंगे और नोटिफिकेशन को देख रहे थे क्या है नोटिफिकेशन और यहां पर आप सब दिख सकते हैं जैसे कि मैंने पीडियो को डाउनलोड कर लिया है और हाई कोट ऑफ मध्द परदिस जबलपूर के तरब से नोटिफिकेशन इकल कर आया हुआ है का result declare कर दिया गया है जिसका लिस्ट भी यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा इनके official website के उपर जो आप official website के उपर विजिट करके देख सकते हैं साथ में जो भी candidates में यहां पर में रिटेन examination करें जो result आया है वह आप देख सकते इस PDF में दिया हुआ है और इसके साथ interview को जो date है वह बहुत जल्द ही आपको website के उपर देखने को मिल जाएगा जिससे आप चेक भी कर सकते हैं और साथ में जो high court of madhpradesh के तरफ से जो candidates को यहां select किया गया है जिनका merit wise provisional select list with marks, that means यहां पर merit wise यहां पर list भी निकाल दिया गया है जो total 137 candidates को यहां पर select किया गया है, unreserved से 98 है, OBC से 12 है, SC से 21 है और ST से 6 candidates को select किया गया है इस तरह की से total 137 candidates को यहां पर men's return exam में qualify करके यहां पर select किया गया है interview के लिए और जिसे कि आप स्किन के उपर दे सकते हैं विगरा दिया हुआ है marks के साथ में जो candidate यहां पर select किये गया है तो अगर आप भी इस exam को दिये हैं और आपको result आप भी इस exam को दिये हैं और qualify कर पाया है या ना कर पाया है इसमें आप चेक कर सकते हैं अपना नाम और इसी तरीके से loss related update जानने के लिए कामनी किटा को जरूर सब्सक्राइब कर ले वीडियो अच्छा लागा तो like किजेगा share किजेगा और यहां पर हर तरह का update आपको देखने को मिलेगा तो वीडियो को जितना हो सकते share जरूर कर रहे और साथ में चैनल को सब्सक्राइब क